91.2 एफएम पर आप सुन रहे हैं बदलते शहर की धड़कन हेलो हल्द्वानी। मैं हूं आपकी रेडियो दोस्त सुनीता भास्कर और दोस्तों लेकर आई हूं आपके लिए कार्यक्रम Charcha Main। दोस्तों Charcha Main कार्यक्रम में आज हम बात करेंगे महिला एवं बाल विकास विभाग की तमाम योजनाओं के बारे में और इस पर बात करने के लिए हमारे स्टूडियो में आज मौजूद हैं महिला एवं बाल विकास विभाग के अंतर्गत जो आईसीडीएस जो कार्यक्रम होता है समन्वित बाल विकास सेवाएं, उसके जिला कार्यक्रम अधिकारी बागेश्वर के जो डीपीओ हैं, डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम ऑफिसर राजेंद्र प्रसाद बिष्ट हमारे स्टूडियो में आज हैं। तो राजेंद्र जी, आपका स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद मैम, और मेरे सभी सुनने वालों का भी को भी नमस्कार। मैं राजेन्द्र बिष्ट, जिला कार्यक्रम अधिकारी, बड़ा खुश महसूस कर रहा हूँ कि मुझे आपसे बात करने का मौका मिल रहा है।
जी बहुत अच्छा, हमें भी, हमारा भी सौभाग्य है। मैं अपने लिसनर्स को बता दूं कि राजेंद्र प्रसाद बिष्ट बहुत अभावों का, मैं कहूँ कि बहुत प्रतिकूल परिस्थितियों में इन्होंने पढ़ाई की है और गांव में रहकर बारह बारह घंटे पढ़ाई करके मतलब इस मुकाम तक पहुँचे हैं कि आज डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम ऑफिसर हैं। और मैं आपको बता दूं कि इससे पहले राजेंद्र प्रसाद बिष्ट ने जो है अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद एलटी टीचर ये रहे हैं चंपावत में। उसके बाद लगातार तैयारी में जुटे रहे तो इन्होंने लोअर पीसीएस क्वालिफाई किया और ये सप्लाई इंस्पेक्टर रहे फूड डिपार्टमेंट में गरुड़ बागेश्वर में। चार साल वहाँ पर काम करने के बाद इन्होंने अपर पीसीएस क्वालिफाई किया और अभी पिछले 8 मार्च 2018 से ये समेकित बाल विकास सेवाओं में अपनी जो है सेवा दे रहे हैं डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम ऑफिसर के तौर पर। एक बहुत ईमानदार छवि इनकी है, एक बहुत ईमानदार ऑफिसर के तौर पर गिने जाते हैं, बहुत सीधे और सरल इंसान हैं और बहुत तल्लीनता से, बहुत डेडिकेशन के साथ अपना काम करते हैं। तो आज हम जानेंगे कि जो बाल विकास परियोजना अधिकारी है उसका क्या काम होता है। जिला कार्यक्रम अधिकारी अभी वो एक बड़ा जिम्मा उनके पास में है। तो समन्वित बाल विकास सेवाएं कौन कौन सी हैं, इनका ढांचा क्या है, उन सब पर हम बात करेंगे। राजेंद्र जी, आज हमारे लिसनर्स को आप बता दीजिए कि जो महिला और बाल विकास विभाग है उसका क्या काम है, उसके अंतर्गत आप लोग किन किन क्षेत्रों में सेवाएं दे रहे हैं।
मैडम, ये जो विभाग है ये महिलाओं के लिए समर्पित विभाग है। महिलाओं की सारी जो भी महिलाओं से संबंधित जो भी मुद्दे हैं, चाहे वो सामाजिक हों, चाहे वो आर्थिक हों, मानसिक हों, या फिर महिलाओं से संबंधित उनके पर्सनल इश्यूज जो हैं, तो सारी इश्यूज को, सारे मुद्दों को ये एड्रेस करता है। उनकी जो भी आज की के जो आज का जो परिवेश है उससे संबंधित जितने भी उनकी जो आवश्यकताएं हैं या फिर आने वाले उसमें जो भी उनकी आकांक्षाएं हैं, उसको भी हमारा विभाग एड्रेस करता है। और क्योंकि दूसरा बाल विकास भी इसका नाम है, तो बच्चों से संबंधित जितने भी मुद्दे हैं वो भी हमारे विभाग द्वारा देखे जाते हैं, उसको एड्रेस किया जाता है।
हम लोग महिलाओं से संबंधित जितने भी कुछ हमारी जो योजनाएँ हैं, इसको इसलिए हम इंटीग्रेटेड कहते हैं कि ये सारी योजनाओं को एक साथ लेकर के चलता है। ऐसा नहीं कि एक योजना को एक बार फोकस करता है, फिर दूसरी योजना को दूसरी बार फोकस करता है, ऐसा नहीं है।
जी।
सारी योजनाओं को और सारे हाँ एक साथ सारी योजनाओं को हाँ और सारी योजनाएँ और सारी चीज़ें, क्योंकि जैसे इसका मेन जो लक्ष्य है वो होलिस्टिक डेवलपमेंट का है या फिर ऑलराउंड डेवलपमेंट का है, ये सारी इसका इसका उद्देश्य ये है।
एक छतरी के नीचे मतलब सब और कहीं ना कहीं एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं सारी योजनाएँ।
तो इसलिए जितनी भी चीज़ें एक एक समय में एक ही चीज़ को एड्रेस ना करके सारी चीज़ों को एक साथ एड्रेस करते हुए हमारा विभाग चलता है।
जी।
इसमें जो जो सामान्यतः जो हमारे विभाग का जो ग्राउंड लेवल पर या ज़मीनी स्तर पर जो चेहरा है वो आंगनबाड़ी कार्यकर्तियाँ हैं, उनके माध्यम से योजनाओं का क्रियान्वयन किया जाता है। हर गांव पंचायत पर या ग्राम स्तर पर आंगनबाड़ी केंद्र है। आंगनबाड़ी केंद्र में अगर जनसंख्या ज़्यादा है उस एरिया की, जो उसकी का जो कैचमेंट एरिया है, अगर ज़्यादा जनसंख्या है तो बड़ा फुल आंगनबाड़ी केंद्र वहाँ पर संचालित किया जाता है। अगर कम जनसंख्या है, 300 से कम जनसंख्या है, तो फिर वहाँ पर मिनी आंगनबाड़ी केंद्र होता है। मिनी आंगनबाड़ी में केंद्र में एक आंगनबाड़ी कार्यकर्ती कार्य करती है और फुल जो आंगनबाड़ी सेंटर है उसमें एक आंगनबाड़ी और उसकी सहाय सहायता के लिए सहायिका काम करती है।
जी।
जो आंगनबाड़ी
तो हम कह सकते हैं कि जो समन्वित बाल विकास सेवाएँ हैं या जो ये विभाग है महिला और बाल विकास, इसका जो सबसे बड़ा एक जो काम है, मतलब बड़ा फोकस जो है वो आंगनवाड़ी है।
हाँ। नहीं, आंगनबाड़ी के माध्यम से किया जाता है ये काम, आंगनबाड़ी के माध्यम से किया जाता है।
मतलब और भी योजनाएँ हैं। जी।
जो ज़मीनी स्तर पर देखा जाता है वो आंगनबाड़ी माध्यम के, आंगनबाड़ी ही हमारे विभाग का एक
मतलब क्रियान्वयन जो करती हैं वो हर परियोजना को धरातल पे उतारने का काम आंगनवाड़ी करती हैं, अधिकतर योजनाओं को।
हाँ। अधिकतर योजनाओं को कह सकते हैं, लेकिन पूरी योजनाओं को आंगनबाड़ी, इससे ऊपर भी हमारा विभाग है जो जन सामान्य जिस की नॉलेज में कहें या फिर उसकी जानकारी में कुछ चीज़ें नहीं हैं, वो भी हमारा विभाग करता है। आंगनबाड़ी हमारी सेवाओं का एक हिस्सा है, एक सेवा है। कई सेवाएं हमारे यहाँ, कई योजनाएं हैं, उनमें से एक योजना आंगनबाड़ी है। केवल आंगनबाड़ी ही ये योजना हमारे विभाग की योजना नहीं है, मतलब केवल आंगनबाड़ी ही इसका मुखौटा नहीं है, इससे बड़ा कई विशाल ये बहुत विभाग है।
आंगनवाड़ी। जी। राजेंद्र जी, यही कंफ्यूजन थोड़ा सा हम लोग में हो जाता है कि क्या क्या है ढांचा, इसीलिए मैं बात करना चाहती हूँ ताकि हमारे लिसनर्स को एक साफ समझ हो जाए कि बाल विकास, महिला और बाल विकास विभाग कौन कौन सी योजनाएं अभी धरातल पे लाए हुए हैं। तो सबसे बड़ी आपने बात बताई कि आंगनवाड़ी एक योजना है, उसके अलावा कौन कौन सी योजनाएं हैं उनकी जानकारी हम चाहते हैं।
हाँ। हाँ, आंगनबाड़ी हाँ, आंगनबाड़ी के अलावा जो हमारी विभाग में जो योजनाएं संचालित हो रही हैं उसमें मैं नाम लेना चाहूँगा नंदा गौरा योजना, जो बालिकाओं को प्रोत्साहन देने के लिए, उनकी शिक्षा को प्रोत्साहित करने के लिए सरकार के द्वारा, राज्य सरकार के द्वारा चलाई गई योजना है। इसमें बालिका को विभिन्न स्तरों पर जन्म से लेकर के विवाह तक सात किस्तों में अलग अलग किस्तों में टोटल सात किस्तें दी जाती हैं। टोटल इक्यावन हज़ार रुपये फिफ्टी वन थाउज़ेंड रुपये जो है सरकार प्रत्येक बालिका को, अगर वो परिवार में दो बालिकाओं में आ रही है, तीसरी बालिका पर ये योजना नहीं लागू होती है, दो बालिकाओं के लिए प्रोत्साहन राशि के रूप में ये योजना, ये भी हमारे विभाग के माध्यम से संचालित की जाती है। प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना है, किसी महिला जो प्रथम बार गर्भवती होती है, अगर वो किसी राजकीय सेवा में नहीं है तो ऐसी महिलाओं को मातृत्व लाभ की योजना सरकार के द्वारा दी जाती है। इसमें भी तीन किस्तों में पाँच हज़ार रुपये की धनराशि
दी जाती है।
सीधे लाभ अंतरण के द्वारा दी जाती है।
हम्म।
इसके अलावा अगर हम बात करें तो जो अभी हमारे विभाग की योजनाएँ हैं उसमें हम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ये केंद्र सरकार की काफ़ी महत्वाकांक्षी योजना है और माननीय प्रधानमंत्री जी का, का एक सपना भी है कि जो है जो बालिका लिंग अनुपात कम हो रहा है वो मेंटेन हो, और इसी को वो करते हुए ये योजना बनाई गई है। एक तो इसके दो उद्देश्य हैं, एक तो बेटी को बचाया जाए और उसका सही लालन पालन एवं शिक्षा। केवल बेटी को बचाना ही वो नहीं है, उसका सही तरीके से लालन पालन भी हो और उसको पूर्ण तरीके से शिक्षित भी किया जाए ताकि वो अपने पाँवों पर, मतलब एक सशक्त नागरिक के रूप में उभर करके सामने आए।
बिल्कुल।
इसके अलावा हम बात कर सकते हैं टेक होम राशन की या कुक्ड फूड की, जो आंगनबाड़ी सेंटर के माध्यम से विकसित वितरित किया जाता है। टेक होम राशन गर्भवती महिलाओं, धात्री महिलाओं और जीरो से छः साल के बच्चों को जो है घर ले जाने के लिए दिया जाता है, वो एक पौष्टिक आहार, ताकि वो घर पर उसको बना करके उसका एक प्रॉपर तरीके से उसका यूज़ कर सकें और देश में कम से कम कुपोषित बच्चों की संख्या या कुपोषित लोगों की संख्या कम हो। तो ये इसके अलावा जो है कुक्ड फूड यो राशन है, कुक्ड फूड बना हुआ भोजन जो शालापुर के जो बच्चे हैं, स्कूल जाने से पहले जो बच्चे हमारे आंगनबाड़ी केंद्रों पर आते हैं, उन बच्चों को आंगनबाड़ी कार्यकर्ती अपने हाथों से बनाया हुआ ताज़ा भोजन, ताज़ा पौष्टिक आहार खिलाती हैं। तो ये इसका भी उद्देश्य बच्चों के स्वास्थ्य की रक्षा और कुपोषण को कम करना है। इसके अलावा घरेलू हिंसा जो है आज के समय की एक बहुत बड़ी समस्या है और ये लगातार बढ़ रही है। तो जो ये घरेलू हिंसा से संबंधित जो भी इश्यूज़ हैं वो भी हमारे विभाग के द्वारा एड्रेस किए जाते हैं, उनका भी संज्ञान लिया जाता है। ये बहुत कम लोगों को शायद जन सामान्य में इसकी जानकारी होगी कि अगर कोई महिला घरेलू हिंसा से पीड़ित होती है, किसी नातेदार के द्वारा उस पर कोई भी हिंसा की जाती हो, चाहे वो शारीरिक हो, चाहे वो मानसिक हो, चाहे वो शाब्दिक हो, चाहे वो आर्थिक हो, चाहे भावनात्मक हो, हिंसा का मत हाँ कई तरह की होती है।
बहुत तरह की होती है, बिल्कुल बिल्कुल।
शारीरिक हिंसा हिंसा में नहीं आती है, जो घरेलू हिंसा अधिनियम है उसमें ये सारी हिंसाएँ को जो है सम्मिलित किया गया है।
को इंगित किया गया है।
और ये सब हिंसा के एक प्रकार है। तो ऐसी अगर कोई महिला इन हिंसाओं से ग्रसित होती है या उसके साथ ऐसा कुछ होता है तो वो कहाँ जाए? वो पुलिस स्टेशन जाए, वो किसके पास जाए? वो कहीं नहीं जाए, वो सबसे पहले आंगनबाड़ी कार्यकर्ती के पास जाए। आंगनबाड़ी कार्यकर्ती उसको परियोजना कार्यालय लेकर के जाएगी और जहाँ सीडीपीओ जो हमारे बाल विकास परियोजना अधिकारी होते हैं, वो इसके संरक्षण अधिकारी होते हैं। बाकी सारी कार्रवाइयाँ वो निःशुल्क करते हैं। इसमें महिला को कहीं से कोई उसके बाद कोई काम जो है अपनी तरफ से कुछ नहीं करना होता, सारा काम जो है हमारा विभाग करता है। यहाँ तक कि अगर केस दायर होता है तो वो भी हमारे विभाग के द्वारा उसको वकील उपलब्ध कराया जाता है।
हम्म। जी। अगर उनके ठहरने की व्यवस्था की अगर हम बात करें तो क्या ऐसा कोई शेल्टर होम वगैरह भी आप लोग मुहैया कराते हैं?
हाँ, इस टाइप की एक हमारी योजना है महिलाओं की जो इस टाइप जो इस श्रेणी में जो महिलाएँ आती हैं, जो किसी हिंसा से किसी कारण से प्रभावित होगी, जिनको घर पर जिन मतलब शेल्टर नहीं मिल पा रहा है, तो ऐसे के लिए वन स्टॉप सेंटर एक योजना है, केंद्र सरकार की योजना, वो लागू हो कुछ ज़िलों में लागू हो चुकी है, कुछ ज़िलों में लागू हो रही है।
जी।
उसमें जो है जितनी भी महिलाएँ चाहे उस हिंसा से पीड़ित हो या किसी आवश्यकता से पीड़ित हो, तो उनके लिए भी जो है शेल्टर की उपलब्ध व्यवस्था है।
तो ये कहीं पर वन वन स्टॉप सेंटर यानी कि आप लोग मुहैया कराएँगे उस शेल्टर होम को?
जहाँ हाँ। हाँ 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 ये जैसे जिन ज़िलों में ये लागू हो चुकी है, वन स्टॉप सेंटर के लिए एक बिल्डिंग बननी है, उसमें इसका नाम ही इसीलिए वन स्टॉप सेंटर है कि सारी चीज़ों के लिए एक जगह पर महिलाओं की सारी समस्याएँ या सारी जितनी भी उनकी परेशानियाँ हैं उनका एक जगह पर समाधान। इसमें काउंसलर भी हैं, मनोवैज्ञानिक मनोचिकित्सक भी कह सकते हैं, साइकोलॉजिस्ट का और आपके डॉक्टर भी हैं। अगर ज़रूरत पड़े तो उनको शेल्टर भी उपलब्ध कराया जाएगा, चिकित्सा भी उपलब्ध कराई जाएगी। ये एक अति मतलब बहुत अच्छी योजना है और एक महत्वाकांक्षी योजना है केंद्र सरकार की।
जी जी।
अगर ये योजना धरातल पर पूरी तरीके से लागू होती है तो महिलाओं की लगभग पूरी तो नहीं कहेंगे, अधिकांश समस्याओं का आसानी से समाधान एक जगह पर उपलब्ध हो सकता है।
बिल्कुल।
इसके अलावा जो है कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न के संबंध में भी अगर कोई ऐसा वो है तो ये भी हमारे विभाग के ही द्वारा मॉनिटर किया जाता है। हालांकि विभागों में जहाँ पर भी दस से अधिक कार्य कार्मिक काम करते हैं, इंटरनल कंप्लेन कमेटी बनाई जाती है और उस, उसको देखती है, जिसमें उस कार्यालय की एक वरिष्ठ महिला उसका अध्यक्ष होती है। और अगर मामला ज़्यादा आगे बढ़ता है तो इसमें भी हमारा विभाग जो है आगे आता है। इसके अलावा निर्भया योजना है, जिसमें किसी भी प्रकार से हिंसा से पीड़ित जो महिला है उसको जो है रिलीफ दिया जाता है। घरेलू हिंसा के मुकदमे भी इसमें आते हैं। या फिर और छेड़ाखानी या फिर जो आज के समय में बलात्कार या एसिड अटैक, ये सारी चीज़ें ऐसी कोई परेशानी से अगर ग्रस्त हो जाती है महिला तो उसको यहाँ पर भी निर्भया योजना के तहत भी उसको सहायता पहुंचाई जाती है। इसमें घरेलू हिंसा से संबंधित जो भी केसेज आते हैं, पहले उनकी काउंसलिंग की जाती है, दोनों पक्षों को बुलाया जाता है। अगर काउंसलिंग के माध्यम से अगर ऐसा नहीं कि सीधे वाद ही दायर कर दिया जाता, पहले समझाया बुझाया जाता है, कारणों की व्याख्या और उसका समाधान करने की कोशिश की जाती है। अगर ऐसा नहीं हो पाता, इसके बाद भी महिला पर अत्याचार हो रहे हैं या फिर जो है उसकी समस्या का समाधान नहीं हो पा रहा है, तो फिर न्यायालय की भी शरण ली जाती है और जो है फिर उसमें आगे कार्रवाई आगे कार्रवाई की जाती है।
जारी हैं। जी।
इसके अलावा मुख्यमंत्री महिला सतत आजीविका योजना है, अभी हाल ही में इसकी शुरुआत हुई है। ये ऐसी महिलाओं को स्वरोजगार हेतु विभिन्न क्षेत्रों में प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए है, जैसे डेयरी मैनेजमेंट है, मधुमक्खी पालन है, आपका कुक्कुट पालन है, जड़ी बूटी का कल्टीवेशन कह सकते हैं, हस्तकला है, कढ़ाई कढ़ाई बुनाई कढ़ाई, खाद्य प्रसंस्करण, मशरूम उत्पादन, कताई बुनाई, सिलाई, ब्यूटी पार्लर, उद्यमिता विकास के इसमें प्रशिक्षण दिया जाता है। इसमें एकल महिलाओं को जो अकेले रहती हैं, किसी कारण से परिवार से अलग हैं, जैसे तलाकशुदा हैं, विधवा हैं या फिर परित्यक्ता हैं या फिर जिन्होंने मतलब विवाह नहीं किया, आज वो परिवार से अलग रह रही हैं, तो ऐसी महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त बनाना इस योजना का उद्देश्य है, जिसमें पहले महिला को प्रशिक्षण दिया जाता है, वो आवेदन करेगी, आवेदन के बाद उसका आवेदन कंसिडर किया जाता है कि किस श्रेणी में वो प्रशिक्षण लेना चाहती है, फिर उसके बाद उसको प्रशिक्षण के बाद पचास हजार की सहायता भी दी जाती है जब उसने प्रशिक्षण पूर्ण कर लिया हो।
जी।
इस इसके बाद जो एक और योजना है वो है पंडित दीनदयाल सामाजिक सुरक्षा कोष। यह भी इसी प्रकार की योजना है। इसमें महिलाओं को अपना स्वरोजगार शुरू करने और उसको आगे बढ़ाने के लिए सरकार सहायता देती है। एक लाख रुपए तक, अधिकतम एक लाख रुपए तक का ऋण दिया जाता है महिलाओं को। वो ऋण जो है बहुत ही किफ़ायती ब्याज, एक प्रतिशत जो बहुत कम है, एक प्रतिशत ब्याज दर पर ऋण उपलब्ध कराया जाता है। इसमें भी उन्हीं महिलाओं को वरीयता दी जाती है जो एकाकी जीवन व्यतीत कर रही हैं।
जी रही हैं, जी।
तो इसके अलावा जो हम बात कर सकते हैं वो योजना है किशोरी शक्ति योजना। किशोरी शक्ति योजना भी जो है, जो किस विद्यालय छोड़ चुकी जो बालिकाएं हैं उनको चयनित कर करके स्वैच्छिक संगठनों एनजीओ के माध्यम से विभिन्न क्षेत्रों में प्रशिक्षण दिया जाता है। तो ये ऐसी योजना, अगर ऐसी किशोरियां अगर कहीं हैं, हाँ, ड्रॉप आउट।
जो ड्रॉप आउट हैं।
के अलावा जो छोटी छोटी योजनाएं हैं, गोद भराई योजना है गर्भवती महिलाओं के लिए, अन्नप्राशन योजना है छः से आठ माह के शिशु के लिए, ऐसी जो चाहे वो गर्भवती महिला हो या शिशु हो, इनको आंगनबाड़ी केंद्रों पर आमंत्रित किया जाता है, इनको वहाँ पर एक तरीके से एक छोटा सा कार्यक्रम जैसा होता है, औपचारिक समारोह। गोद भराई योजना का एक उद्देश्य यह महिला को ये बताया जाए कि अब आपको स्पेशल केयर करने की ज़रूरत है, आगे से आप अपना विशेष ध्यान रखेंगे और उसके परिवार के लोगों को भी ये बताना कि जो है वो अब जो है उसका जो एक विशेष समय आना है जीवन काल में, कुछ समय विशेष समय है, वो समय उसको विशेष देखभाल की ज़रूरत है।
दर्जा उसको मिले, वो तवज्जो वो दे।
हाँ हाँ और उसे विशेष देखभाल उसे प्राप्त हो ताकि आने वाले समय में जो आने वाला जो शिशु है वो भी स्वस्थ हो और जो माँ है वो भी स्वस्थ रहे।
बिल्कुल।
तो ये इस योजना का उद्देश्य है कि ये एक सोशल रिकॉग्निशन है कि इस अब इस महिला का विशेष समय स्पेशल पीरियड शुरू होने वाला है, इसको स्पेशल केयर की ज़रूरत है।
जी।
तो ये इस योजना का उद्देश्य है।
जी जी जी।
इसके अलावा जो हमारा एक और बड़ा प्रोग्राम शुरू होने वाला है, मैं उस पर ज़रूर चर्चा करना चाहूँगा, वो है राष्ट्रीय पोषण मिशन, नेशनल न्यूट्रिशन मिशन।
जी बिल्कुल।
ये प्रधानमंत्री जी का एक ओवर आर्चिंग स्कीम है फॉर होलिस्टिक नरिशमेंट। इसका जो मुख्य उद्देश्य है वो है हमारे आज के जो जो वर्तमान कंडीशन है, जो आज की परिस्थिति है, उसमें कुपोषण एक बड़ी समस्या के रूप में उभरा है और कुपोषण एक ऐसी समस्या है जिसका आसानी से और बहुत जल्दी त्वरित निदान शायद संभव नहीं है।
परिस्थितियाँ हैं जी।
और बीमारी का तो अगर कोई बीमारी हो जाए तो उसका त्वरित समाधान है, लेकिन कुपोषण को सही करने में काफ़ी समय लगता है।
जी।
एक और उसका एकदम से कोई ऐसी एंटीडोट नहीं है कुपोषण का कि एक इंजेक्शन लगाया और कुपोषण सही हो गया।
जी।
इसको एक लंबे एक वेल प्लान्ड वे में लंबे समय तक एक देखभाल और सही डाइट और सही समय पर सही भोजन और स्वच्छ तरीके से भोजन के द्वारा ही इस समस्या से निजात पाया जा सकता है।
निजात पाया जा सकता है।
तो इसी समस्या को एड्रेस करने के लिए नेशनल न्यूट्रिशन मिशन जो केंद्र सरकार ने शुरू किया है और उस हाँ, ये अभी इस साल उत्तराखंड के चार जिलों में ये योजना शुरू हो चुकी है, चमोली, उधम सिंह नगर, हरिद्वार, पौड़ी और बाकी जिलों में भी अब इस उससे जो है हाँ पूरी कि हम जो है पूरी जैसे बागेश्वर, देहरादून और पौड़ी अंतिम।
जी, तो क्या ये योजना शुरू हो चुकी है धरातल पे? जी। जी जी। तैयारियों में आप जुटे हैं कि इसको शुरू करें। जी, तो इस योजना के तहत होगा क्या?
इस योजना के तहत यह है कि जो आज की जो स्थिति है, आंकड़े जो कह रहे हैं कि अड़तीस दशमलव पाँच परसेंट जो महिलाएँ हैं या total people of the population वो जो है कुपोषित है और उसमें बड़ा हिस्सा महिलाओं का है, बड़ा हिस्सा बच्चों का है, वयस्क उसमें शायद कम होंगे।
बच्चों का है।
तो इस जो कुपोषण की यह भयावह स्थिति है इसको कम करके आने वाले कुछ समय में इसको जो है 25 परसेंट लाना मुख्य उद्देश्य है। कुपोषण के कई प्रकार हो सकते हैं, बौनापन, स्टंटिंग, दुबला होना, वजन कम होना, ये सारे कुपोषण के प्रकार हैं। तो इन सारे प्रकारों को कम करना और इस आंकड़े को हर साल दो प्रतिशत घटा घटा करके अंत में 25 प्रतिशत तक लाना इस योजना का मुख्य उद्देश्य है।
जी, तो इसके तहत अ, क्या होगा? उनको क्या खाना पीने को कुछ सामान दिया जाएगा?
ये योजना केवल समस्या के एक पक्ष पर फोकस नहीं कर रही है। ये योजना समस्या के सारे पक्षों को लेकर के जो है एड्रेस कर रही है और सारे पक्षों का एक विस्तृत अध्ययन, विस्तृत प्लान मेकिंग, एक डिटेल्ड प्लान मेकिंग और उसके बाद उसके जो समस्याएँ हैं और उसके जो कारण हैं उनको कम करना। इसमें लोगों को जागरूक करना भी इसमें शामिल है, लोगों को अच्छी हेल्थ प्रैक्टिसेज अपनाना भी इसमें शामिल है, लोगों को लोकल मतलब लोकली अवेलेबल फ़ूड है या फ़ूड स्टफ़ है या उनके उनके जो उपयोगिता है उनमें जो जो तत्व हैं, उनके जो जो न्यूट्रिएंट है उनके बारे में बताना है, ताकि ज़रूरत नहीं है आज की जो हम बाहर से अमेरिकन सेब खा करके विटामिन बी पूरा करें।
शामिल है। जो फ़ूड है उनके प्रति जागरूक करना।
ज़रूरत ये है कि हम देखें कि क्या अमरूद में भी जो पहाड़ में आसानी से उपलब्ध है, क्या उसमें विटामिन बी है? अगर है तो क्यों ना हम उसका उपयोग करें जो आसानी से उपलब्ध है, हर घर में अमरूद का पौधा है।
जी।
नहीं तो ऐसे ही ज़रूरत नहीं है कि हम आयरन टैबलेट ही खाएँ। क्या मडुए के आटे में आयरन उपलब्ध है? अगर कितना है, अगर वो है तो क्यों ना हम बाजार से गेहूँ के आटे के बजाय खाया जाए गेहूँ का भी आटा, मडुए के आटा के को प्राथमिकता दें और उसको एक दवा के तौर पर अगर लिया जाए, उसको खाया जाए तो हमें एक तो आयरन टैबलेट से जो दुष्प्रभाव है, उल्टी आना, ये चक्कर आना, वो उससे बचा जा सकता है।
को प्राथमिकता दें।
और जो लोकल हमारा मडुआ है वो भी जो है उसको भी मतलब हाँ तवज्जो मिलेगी, प्रोत्साहन मिलेगा और वो आसानी से उपलब्ध भी हो सकता है और हमारा स्वास्थ्य का स्तर भी ऊपर होगा, हेल्थ स्टेटस भी उससे ऊपर जाएगा।
उसको भी तवज्जो मिलेगी एक प्रोत्साहन मिलेगा। जी। जी।
तो इन सारी चीज़ों को इस उसमें एड्रेस किया गया है, जागरूकता पर, शिक्षण पर और आपके उसके बाद जो है समस्या कहाँ पर है, किन किन क्षेत्रों में ऐसा, इसमें ग्राउंड लेवल की समस्याओं को वहीं पर पहले एसेस करना, अध्ययन करना उसका, उसके बाद उसके अनुसार प्लान बनाना और कैसे कहाँ पर कुपोषण की कौन सी समस्या ज़्यादा है, किस कारण से है, ये सारी चीज़ें।
जी।
इसके जो कई उद्देश्य उनमें एक इंक्रीमेंटल लर्निंग अप्रोच है, इसके तहत जो है अलग अलग स्तरों पर समय समय पर प्रशिक्षण के माध्यम से कुपोषण की समस्या और उससे निजात पाने के उपायों के बारे में जो है हम सीखेंगे। उसके बाद हम उसको कार्यान्वयन करेंगे ग्राउंड स्तर पर। कम्युनिटी बेस्ड इवेंट हैं, वो समुदाय आधारित कार्यक्रम हैं, उनको हम समुदाय के सहयोग से, उनकी पार्टिसिपेशन से, उनकी सहभागिता से आयोजन करना और उसके बाद उनको इन सारे उद्देश्य जो कार्यक्रम है इनका उद्देश्य है कि समाज को जागरूक करना, समाज के लोगों को जागरूक करना कि जो है कुपोषण भी एक महामारी है, उसको नेग्लेक्ट ना करें।
ना करें तो ये काफ़ी बड़ा मिशन है ये।
हाँ, ये इसीलिए इसको मिशन नाम दिया गया है, योजना नहीं, एक मिशन है।
जी जी जी। मिशन है।
जी।
तो राजेंद्र जी आपने बहुत सारी योजनाओं पर एक संक्षिप्त में आपने प्रकाश डाला और एक समझ में आ गया होगा हमारे लिसनर्स को कि कौन कौन सी योजनाएँ हैं और वो किस किस तरह से चल रही हैं।
हाँ, जो हमारा सबसे बड़ी बात जो हमारे विभाग की एक परंपरागत इमेज है कि ये केवल आंगनवाड़ी तक सीमित है, ऐसा नहीं है। आंगनवाड़ी हमारे विभाग की एक योजना है जो विभाग की एक बड़ी योजना है, लेकिन इससे भी आगे विभाग है। अगर आज के समय में महिलाओं से संबंधित जितने भी मुद्दे हैं वो कहीं ना कहीं हमारे विभाग से संबंधित हैं और हमारे विभाग के अंतर्गत आते हैं या उसके विषय क्षेत्र में आते
जी। राजेंद्र जी, अभी आप जिला कार्यक्रम अधिकारी हैं, यानी कि डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम ऑफिसर बागेश्वर के, ये जिम्मेदारी, ये प्रभार आपके पास में है, तो क्या स्थिति है बागेश्वर जनपद में अगर हम देखें तो क्या सिनारियो है वहाँ पर?
हैं। जी। जी। अब जहाँ तक योजनाओं के कार्यान्वयन की बात है तो वो बिल्कुल हमारा ज़िला बहुत अच्छी स्थिति में है और आठ सौ चौंतीस आंगनबाड़ी केंद्र हैं पूरे ज़िले में और सभी अच्छी तरीके से चल रहे हैं।
जी।
और बाकी ये योजनाओं में जहाँ तक हम इन आंगनबाड़ी केंद्रों के अलावा योजनाओं में बात करें, नंदा गौरा योजना में भी हमारे अधिकतर या मैं तो कहूँगा कि लगभग जितने भी पात्र बालिकाएं हैं उनको सबको लाभ दिया जा रहा है या लाभ देने की उसमें सूचीबद्ध हैं, उस पर काम किया जा रहा है। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना में पिछले माह का जहाँ तक आंकड़ा है लगभग दो हज़ार छिहत्तर लोगों को रजिस्टर्ड किया जा चुका है और उसमें से पंद्रह सौ उनचालीस लोगों को पिछले माह ही हमने लाभ अंतरण कर दिया था। और मातृ शक्ति महिला शक्ति केंद्र जो हमारे ज़िले में लागू होने वाला उस पर भर्ती की हमने प्रक्रिया शुरू कर दी है। उस पर तीन पदों पर भर्ती होनी है, जिसके लिए आने वाले सोलह तारीख को, सोलह अक्टूबर को साक्षात्कार होना है।
जी।
उस तो जैसे ये
उसमें क्या होगा, महिला शक्ति केंद्र?
हाँ जी, तो महिला शक्ति केंद्र महिलाओं से संबंधित सारी महिलाओं की आकांक्षाओं को, ये समस्याओं से ज़्यादा महिलाओं की आकांक्षाओं को एड्रेस करने वाली योजना है कि एक महिला को किसी सरकारी कार्यालय में जाना है तो वो किस कार्यालय, उससे अपना हम उदाहरण ले लेते हैं कि एक बालिका इंटर पास कर रही है और उसके बाद उसे अपना स्थायी निवास प्रमाण पत्र बनाना है उसे सरकारी नौकरी के लिए, क्योंकि ये आज की बड़ा दस्तावेज है, इसके बिना किसी भी उसमें हम अप्लाई नहीं कर सकते। तो वो कहाँ जाए, तो कैसे एप्लीकेशन लिखे, किस कार्यालय में अप्रोच करे, किस अधिकारी से मिले और कहाँ पर जो है अपना आवेदन पत्र लगाए कि उसको वो प्रमाण पत्र मिल जाए। तो वो सारी चीज़ें ये महिला शक्ति केंद्र उनको बताएगा कि आप, आपकी ये समस्या है, आप वहाँ जाइए, आप इनसे मिलिए, आप इस अधिकारी से जाइए, ज़रूरत पड़ने पर उस अधिकारी का पता और कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया जाएगा। तो महिलाओं की जितनी भी आवश्यकता है, चाहे वो सरकारी सेवा के लिए हो, मान लीजिए किसी महिला को कोई विधिक राय चाहिए तो वो भी ज़रूरत पड़ने पर, या किसी के साथ कोई मानसिक समस्या है, अपनी कोई समस्या है, कोई प्रॉब्लम है, उसको तो ऐसी उसके लिए काउंसलर भी वहाँ पर उपलब्ध है, तो वो काउंसलिंग भी करेगा उनका। वो सब महिलाएं हैं, ऐसा नहीं कि कोई पुरुष वहाँ पर उपलब्ध होगा, सारी महिलाएं हैं।
जी।
तो उनको अगर किसी महिला की कोई ऐसी समस्या है जिसको किस, हर किसी को नहीं बता सकती है, तो अपने महिला साथी को तो बता सकती है, तो वहाँ पर जो अधिकारी बैठी हैं वो भी महिला।
जी।
तो ये हमारे ज़िले में लागू होने वाली है। सोलह तारीख को इंटरव्यू होना है, इंटरव्यू के बाद तुरंत उसको जो है हम अपॉइंटमेंट लेटर इशू करेंगे और वो योजना जो ग्राउंड पर है वो इम्प्लीमेंट होगी।
जी।
उसके अलावा प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना में भी हमने जो वहाँ पर जो ह्यूमन रिसोर्स है ऑफिस के लिए, उसकी रिक्रूटमेंट की तैयारी कर रखी है। निर्भया प्रकोष्ठ में कुछ पद खाली थे, वो भी हमने भरने के लिए उसकी भी जो विज्ञप्ति है वो जारी कर चुके हैं। उनके लिए तेईस अक्टूबर को साक्षात्कार होना है।
हम्म।
तो ये जितने भी पहले चीज़ें, क्योंकि हमारा जो विभाग है उसका मेन जो फोकस है वो मानव है, जिस पर हमें काम करना है और इसके लिए हमें ह्यूमन रिसोर्स चाहिए। तो ह्यूमन रिसोर्स हमारी पहली प्राथमिकता है कि हम अपनी ह्यूमन रिसोर्स हमारा अच्छा हो, क्वालिटेटिव हो और आवश्यकता के अनुसार भी हो। ऐसा नहीं कि हमें चार लोगों की ज़रूरत है, हमारे पास एक ही आदमी उपलब्ध हो। तो जितने भी कमियां हैं हम अपने स्तर से या फिर ऊपर शासन के स्तर से हम वहाँ भी उनसे रिक्वेस्ट करके कोशिश करेंगे कि जो है जो विभाग में जो भी कमियां हैं, खासकर पदों को लेकर के जो रिक्त पद हैं वो पहले भर लिए जाएं, तो हमारा काम इससे काफ़ी आसान हो जाएगा। क्योंकि हमारा जो मेन काम है वो लोगों पर काम करना है और लोगों पर काम करने के लिए लोग ही चाहिए।
बिल्कुल, मैन पावर ही चाहिए।
हाँ हाँ जी।
और काफ़ी बड़े पैमाने पे बीच में मुझे याद है जब आठ दस साल पहले भी सी डी पी ओ की काफ़ी पोस्ट खाली थी, तो इस तरह की मतलब बाल विकास विभाग में एक बड़ी कमी जो है वो मैन पावर की देखी गई है।
जी। हाँ जी। अभी हम लोग जो उत्तराखंड पीसीएस 2012 आया तो उसमें सीडीपीओ के लगभग बत्तीस पद थे, उसमें से सभी पर भर्ती हुई उस और 27 लोगों ने ज्वाइन किया। तो नए लोग भी इस विभाग में आए हैं और अपेक्षा है कि नए लोग कुछ नया रक्त संचार जरूर करेंगे।
जी बिल्कुल।
<laughs>
तो राजन जी, एक जो सीक्रेट है कि आपने 8 मार्च 2018 को ये विभाग ज्वाइन किया और आपने अपनी ओर से ही ये डेट दी थी 8 मार्च अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की कि मुझे इस दिन ज्वाइनिंग दी जाए।
जी। हाँ, मैंने
क्या कारण है इसके पीछे का?
मैंने कोशिश की थी कि मैं, क्योंकि वो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है और महिलाओं से संबंधित विभाग है, तो मैं इस दिन, ये एक शुभ दिन है तो शुभ दिन के दिन ही शुभ कार्य करने चाहिए, तो मैंने इसलिए इस दिन को चुना कि मैं इस विभाग को आठ मार्च को चुनूं और ये डेडिकेटेड है मेरी माँ को और मेरी बहन को।
क्या बात है, क्या बात है, सैल्यूट आपको। तो आप पहाड़ के उस परिवेश में पले बड़े हैं जहां आपने माँ बहनों के दुख दर्द को भी देखा है, उनके काम के बोझ को भी देखा है, आप महिलाओं की चीज़ों को भी समझ रहे हैं इस विभाग में रहकर, जिस सेंसिटिविटी के साथ आपने बताया अभी, तो आपको लगता है कि आप इस विभाग को बहुत बेहतर अच्छी सेवाएं दे सकते हैं?
जी। जी। मेरा मानना है कि कोई भी आदमी बड़ा काम कर सकता है इसकी गारंटी नहीं है, लेकिन छोटे-छोटे काम को बड़े तरीके से किया जा सकता है। एक दिया एक सूरज से तुलना नहीं कर सकता है, लेकिन दिए को ये देखना चाहिए कि जहाँ पर जल रहा है आसपास उजाला कर दे।
करें। बहुत अच्छी, बहुत अच्छी प्रेरणाप्रद बात आपने कही।
बस। जी।
आपने पहले एलटी परीक्षा पास की, आप वहाँ पे शिक्षक रहे, फिर आपने लोअर पीसीएस क्वालिफाई किया, फिर चार साल आप वहाँ पर रहे, फिर आपने अपर पीसीएस करके अभी आप इस पोस्ट पर हैं।
जी। जी। जी।
तो कहाँ तक पहुँचना है आपको, आपकी मंजिल क्या है और अभी क्या आप कौन सी तैयारी में और जुटे हैं?
जी। अब मंजिल तो अब यह है कि मैं सबसे पहले एक अच्छा नागरिक बनूं, एक अच्छा व्यक्ति बनूं, मंजिल तो यही होनी चाहिए। अगर मैं ये दो चीज़ें अच्छा बनूं तो मैं एक अच्छा ऑफिसर भी बनूंगा। और आगे अभी तैयारी जारी है, देखते हैं ऊपर वाले की क्या इच्छा है, तो जो इच्छा उस ऊपर वाले की होगी जाना वहीं होगा लास्ट में।
जी। जी, आपने बहुत स्ट्रगल करके पढ़ाई की है पहाड़ में, जहाँ बिल्कुल न कोचिंग सेंटर्स होते हैं, न पढ़ने और कंपटीशन का माहौल भी नहीं होता है।
जी।
ऐसे समय में आप काफ़ी लंबे अंतराल तक लगातार पढ़ते रहे हैं। तो कोई हमारे हल्द्वानी के यूथ के लिए आपका कोई मैसेज हो चलते चलते कि कैसे कंपटीशन की तैयारी करें, कैसे पढ़ें, क्या नोट्स भी बनाने ज़रूरी होते हैं, इस तरह की कुछ अगर आप टिप्स देना चाहें।
मैसेज बिल्कुल, मैं द्वाराहाट से हूँ, द्वाराहाट के छोटे से एक गाँव से, मासर मेरा गाँव है, तो वहीं रह करके मैंने पढ़ाई की है और इंटर कॉलेज से ही पढ़ाई की है, उसके बाद डिग्री कॉलेज द्वाराहाट से पढ़ाई की है। लेकिन अगर आप किसी चीज़ को ठान रहे हैं कि हमें ये करना है तो फिर आधे से ना रुकिए, चलते जाइए, देख कोई बात नहीं, कुछ समय देर से सफलता मिलेगी, हो सकता है सफलता ना मिले लेकिन तब भी आप हारेंगे नहीं। अगर आपने कोई कोई चीज़ ठान रखी है तो उसको आज ही से शुरू करिए। शायद मुझे याद है, अब कहना ज़्यादा शायद बड़बोलापन भी कह सकता हूँ कि कहूँ, लेकिन जब मैं ग्यारह कक्षा ग्यारह में था तब से ही मैं सोच रहा था कि मुझे सिविल सर्विसेज की तैयारी करनी चाहिए। और एक पत्रिका आती थी उस समय, प्रतियोगिता दर्पण और कंपटीशन सक्सेस रिव्यू, वो हमें उपलब्ध तो नहीं थी लेकिन मैंने द्वाराहाट में एक लाइब्रेरी थी वहाँ पर ये आती थी तो मैं वहाँ जा कर के इसको पढ़ता था। और जो
देखिए, एक लाइब्रेरी एक छोटे कस्बे में कितनी बड़ी भूमिका अदा कर सकती है।
हाँ हाँ, और यहाँ हल्द्वानी और आसपास के शहरों में ज़रूर ऐसी लाइब्रेरियाँ होंगी। ज़रूरी नहीं है कि आप हर माह खुद खरीद करके किताबों को वो करें।
दुर्भाग्य है हल्द्वानी वासियों का कि हल्द्वानी में इस तरह की कोई लाइब्रेरी अभी तक नहीं है।
कुछ ज़रूर होंगी मैडम, ऐसा नहीं है।
जी।
अगर नहीं भी हैं तब भी तब भी कॉलेज में लाइब्रेरी होती है।
एक एक शायद विभाग विभागीय एक लाइब्रेरी है, वो सुबह दस बजे बंद हो जाती है, वहाँ पर केवल कुछ अखबार रखे होते हैं। ये एक लड़ाई है हल्द्वानी वासियों की, एक अच्छी लाइब्रेरी यहाँ पर हो।
और दूसरा कॉलेज में ज़रूर लाइब्रेरी होगी, नहीं तो हम हल्द्वानी जैसे शहर में रहते हैं तो स्वाभाविक है हम महीने में सौ रुपये खर्च ज़रूर करते होंगे अपने फालतू के उस पर, तो हम उसको रो रोक करके या उसको चैनलाइज करके उस खर्चे को अस्सी या नब्बे रुपये की प्रतियोगिता दर्पण या फिर जो भी करियर रिलेटेड मैगजीन्स हैं खरीद सकते हैं। ये कोई बड़ा इतना पैसे का भी इशू नहीं है और उससे आपको एक मतलब ये रहता है कि आप टच में रहते हैं। अगर आप इन मैगजीन्स को पढ़ते हैं तो आपको पता लगता है कि इस क्षेत्र में आसपास क्या हो रहा है, कौन सी वैकेंसी आ रही है, उसके लिए कब तैयारी करनी है, कब उसका कैलेंडर आना आता है, कब उसका एग्ज़ाम शुरू होता है, क्या क्या उसके एग्ज़ाम के चरण होते हैं और किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किस प्रकार की स्ट्रेटजी बनाई जानी चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए, सारी चीज़ें अगर आप मैगजीन लगातार पढ़ते हैं, अखबार लगातार पढ़ते हैं तो आप आसपास हो रही घटनाओं के संपर्क में रहते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
और यही इस जो प्रशासनिक सेवाएं इनकी मांग है कि आप आसपास की चीज़ों से जागरूक रहें। मैं ये ज़रूर कहूँगा कि टीवी पर भरोसा ना करें। टीवी एक के जो भी आज के चैनल हैं वो इस प्रकार से हैं कि वो राष्ट्रीय घटनाओं और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं को कम तवज्जो देते हैं, बजाय कि जो लोकल की घटनाएं होती हैं उनका एक प्रतियोगी के हिसाब से ज़्यादा महत्व नहीं है। एक नागरिक के हिसाब से हो सकता है, एक लोकल लोकलिटी के हिसाब से उसका महत्व हो सकता है, लेकिन हम एक प्रतियोगी बनना चाहते हैं तो हमको इन चीज़ों से थोड़ा ऊपर उठ करके राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर की घटनाएँ और जो जो चीज़ उनके जितने पक्ष विपक्ष हैं, उनके जितने भी पहलू हैं, इन पर ज़रूर
बिल्कुल बिल्कुल। एक समझ, एक राय हम बनाएँ।
अपनी राय बनाएं और एक अच्छी नॉलेज रखें इन पर। तो अगर हम ऐसा करते जाते हैं तो कुछ समय बाद हमारा जो नॉलेज लेवल है वो खुद ब खुद बिल्डअप हो जाता है और हम उसके योग लायक खुद ही बनते हैं। परीक्षा, हम ये कल्पना नहीं कर सकते कि हमारे लिए परीक्षा का स्तर नीचे हो, ऐसा संभव ही नहीं है। हम उस परीक्षा के लायक अपने को बनाएं तो ज़रूर हमें सफलता मिलेगी। तो यही है कि जो है नोट्स ज़रूर बनाएं, बिना नोट्स के कोई तैयारी नहीं हो सकती है। जो बिना नोट्स के तैयारी कर रहे हैं या फिर वो हाईलाइट करके तैयारी कर रहे हैं वो ज़्यादा सफल तरीका मैं नहीं मानता हूँ। अब हो सकता है किसी को इससे सफलता मिली हो, लेकिन नोट्स ज़रूर बनाएँ।
जी। राजेंद्र जी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे यूथ को इतना मोटिवेट करने के लिए और हमें अ, महिला और बाल विकास विभाग की इतनी सारी जानकारी देने के लिए। हम आपको फिर बुलाते रहेंगे अपने स्टूडियो में ताकि आप विभाग की और बेहतरीन जानकारियाँ उन ज़रूरतमंद महिलाओं तक पहुँचा सकें।
जी।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे स्टूडियो में आने के लिए।
धन्यवाद मैडम और सब मेरे सारे सुनने वालों को फिर से नमस्कार।